congress से पूर्व अध्यक्ष और वायनाड से सांसद रहे Rahul gandhi की मुश्किलें अब भी कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। modi surname मानहानि केस में Rahul gandhi को दो साल तक के लिए दोषी करार किया गया है। आपको जानकारी दे दें कि सूरत की सेशन कोर्ट ने अहम फैसला सुनाया कि अब Rahul gandhi दो साल तक के लिए दोषी हैं और लोकसभा से भी उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया गया। अब Rahul gandhi अगले आठ सालों तक चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। वहीं यहां पर सदस्यता बहाल करने के लिए अब जरूरत यह है कि उनकी सजा में अगर कुछ दिन की कटौती हो जाती है तो सदस्यता बहाल हो जाएगी। अब gujarat highcourt तक ये मामला पहुंच चुका है और gujarat highcourt ने अपने फैसले को सुरक्षित कर लिया है। आखिरकार Rahul gandhi को अब तक अंतरिम राहत क्यों नहीं मिली, आखिरकार इस पर अहम फैसला क्यों नहीं सुनाया गया है, इसी के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। दरअसल आपको बता दें कि अब Rahul gandhi को लेकर लगातार तमाम खुलासे हो रहे हैं। Rahul gandhi कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में काफी व्यस्त हैं, जनसभाओं को वह संबोधित कर रहे हैं क्योंकि स्टार प्रचारक के तौर पर इस वक्त देखे जा रहे हैं। वायनाड से वह बेशक अब सांसद नहीं है, लेकिन वह कहते हैं कि मैं वीर सावरकर नहीं हूं, मैं तो गांधी हूं और मैं माफी नहीं मांगूंगा। ऐसे में देखा जाए तो Rahul gandhi को लेकर लगातार यहां पर तमाम अटकलें भी तेज है। इस रिपोर्ट के जरिए आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि आखिरकार Rahul gandhi को राहत क्यों नहीं मिल पाई। दरअसल आपको बता दें कि अब अंतरिम राहत Rahul gandhi को नहीं मिली है। HighCourt में अंतिम सुनवाई में दोनों पक्षों की तरफ से दलीलें रखी गईं। समर वेकेशन के बाद अब gujarat highcourt इस पर अहम फैसला सुना सकता है। दरअसल आपको बता दें कि modi surname मानहानि केस में Rahul gandhi को राहत नहीं मिली। जस्टिस हेमंत एम प्राक्षक ने दूसरी सुनवाई में दोनों पक्षों की दलीलों को सुना और कहा कि छुट्टियों के बाद जब HighCourt खुलेगा तब फैसला सुनाएंगे। वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी जो Rahul gandhi की तरफ से पेश किए गए, उनका कहना रहा कि मैं विनती करता हूं कि कुछ आज, अ, अंतरिम फैसला दें, लेकिन Rahul gandhi को राहत नहीं मिल पाई। अब उन्हें मानहानि के मामले में HighCourt के फैसले के लिए कम से कम चौंतीस दिनों का इंतजार करना होगा। कोर्ट में अंतिम सुनवाई में पूर्णेश मोदी वक-, के वकील ने यहां पर देखा जाए पीएम मोदी, वीर सावरकर चौकीदार चोर हैं, राफेल मामलों का जिक्र किया। वहीं Rahul gandhi के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान के केस का भी जिक्र कर दिया। उन्होंने यहां पर सवाल खड़े कर दिए। HighCourt की पहली सुनवाई में Rahul gandhi के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने दलीलें रखी। एक बार ऐसा, अ, लगा था कि HighCourt ने उन्हें राहत मिल सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दरअसल यहां पर उन्होंने सवाल खड़े कर दिए। पूर्णेश मोदी के वकील निरुपम नानावटी की तरफ से Rahul Gandhi के आचरण पर सवाल खड़े किए गए। उनका कहना रहा कि congress नेता एक राष्ट्रीय पार्टी की लीडर हैं जिसने देश पर सालों साल शासन किया है। वे पब्लिक के बीच अलग स्टैंड अपना रहे हैं। उनके वकील कोर्ट में आकर सजा पर रोक की मांग कर रहे हैं और उनका कहना रहा कि यहाँ पर Rahul Gandhi के आचरण पर नानावटी ने सूरत कोर्ट के द्वारा सजा दिए जाने के बाद दिल्ली में Rahul Gandhi की प्रेस कॉन्फ्रेंस की मीडिया कवरेज को कोर्ट में भी रखा। उन्होंने कहा कि वे कोई भी सजा भुगतने को तैयार हैं। वे कह रहे हैं कि मैं गांधी हूं, सावरकर नहीं हूं, मैं माफी नहीं मांगूंगा। कोर्ट में उनके वकील सजा पर रोक की प्रार्थना कर रहे हैं। उनका अपना कोई स्टैंड नहीं है, वे डबल स्टैंडर्ड अपना रहे हैं। पीएम मोदी के सरनेम का भी उन्होंने जिक्र किया कि उनके खिलाफ दर्जन भर मामले दर्ज है। सूरत कोर्ट के बाद एक मानहानि का केस हुआ और अब देखा जाए तो वह कह रहे हैं कि उनके वकील कोर्ट में कह रहे हैं कि उनके बयान से कोई मानहानि नहीं हुई है। उन्होंने हजारों लोगों के बीच न सिर्फ सरनेम वाले लोगों को चोर बताया बल्कि आगे उन्हें चौकीदार चोर कहा। फिर राफेल मामले का जिक्र किया। नानावटी ने कहा कि ये सहयोग की बात है कि देश के प्रधानमंत्री का सरनेम मोदी है। Rahul Gandhi के इस बयान से सियासत तेज हुई है और ऐसे में उनके बयान से विदेशों तक में भी छवि खराब हुई है। तो नानावटी कहते हैं यहाँ पर तमाम मामलों का जिक्र करते हुए तो उन्होंने यहाँ पर तमाम सवाल खड़े कर दिए। लेकिन abhishek manu sighvi कहते हैं कि अगर सजा पर रोक नहीं लगती है, अगर सजा पर रोक नहीं लगती है तो हमारे Rahul Gandhi को काफी नुकसान होगा। वे अपने क्षेत्र में लोगों की बात संसद में नहीं रख पाएंगे। सिंघवी का कहना रहा कि लोकतांत्रिक तरीके से देखें उनकी सजा पर रोक जरूरी है। आगे चलकर कोर्ट कोई फैसला लेती है तो उन्हें नुकसान की भरपाई संभव होगी। आ, मिस्टर ए का बयान अगर मानहानि है तो मिस्टर बी का बयान या फिर उसे सजा इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि वे एक लोक सेवक हैं। यहाँ पर उन्होंने सलमान खान के मुद्दे पर भी अपनी बात रखी कि सलमान खान बनाम राजस्थान सरकार के मामले का उल्लेख है कि अभिनेता सलमान खान को काले हिरन के शिकार केस में पांच साल की सजा सुनाई गई थी। इसके चलते वे फिल्म शूट के लिए यूके तक नहीं जा पा रहे थे। यूके ने वीजा देने से मना कर दिया था। HighCourt ने तब भी उनकी सजा पर रोक लगाई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ऐसा नुकसान जिसकी भरपाई संभव नहीं है उस मामले में कोर्ट रोक लगा सकती है। तब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सलमान खान का ये दिखाना होगा कि सजा पर रोक नहीं लगी तो उन्हें नुकसान होगा जिसकी भरपाई संभव नहीं होगी। abhishek manu sighvi ने कहा कि Rahul Gandhi का मामला गंभीर नहीं है, ऐसे में उन्हें राहत मिलनी चाहिए। अब देखना यही होगा क्या यहाँ पर सलमान खान के केस को उन्होंने जिस तरीके से आगे रखा है, इस तर्ज पर Rahul Gandhi को क्या वाकई में यहाँ पर राहत मिल सकती है। Rahul Gandhi ने जिस तरीके से टिप्पणी की है, ऐसी टिप्पणी कई नेता करते हुए नजर आए हैं। तो क्या यहाँ पर Rahul Gandhi से बीजेपी डर चुकी है? क्योंकि पीएम पद की दावेदारी के लिए Rahul Gandhi ने खुद को आगे कर लिया था भारत जोड़ो यात्रा के जरिए। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है इस पर, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।